नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Aaryaa News पर। आपके साथ मैं हूं पल्लवी रविंद्र सिंह। Satna में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चुनावी दौरे के बीच खाना खाने आदिवासी बसंती के घर पहुंच गए। बसंती ने मुख्यमंत्री के लिए चने की भाजी, भरता और चूल्हे पर हाथ से बनी पनपती रोटी के साथ दाल चावल, लौकी की सब्जी और खीर बनाई थी। सीएम शिवराज के साथ आपको बताते चले कि सांसद गणेश सिंह, भाजपा जिलाध्यक्ष नरेंद्र त्रिपाठी तथा विधायक शरद कोल ने भी खाने का स्वाद लिया। सीएम कमरे से बाहर निकले और सीधे चूल्हे के पास गांव की अन्य महिलाओं के साथ बैठी बसंती के पास जाकर बैठ गए। उन्होंने भोजन की तारीफ करते हुए कहा कि जो स्वाद बहनों के हाथ की बनी रोटियों में होता है वो कहीं नहीं होता, क्योंकि उसमें इनका प्रेम भी मिला होता है। उन्होंने पूछा कि यह हाथ की रोटियां कैसे बनाती हैं। बसंती ने बताया कि गूंथे आटे को हाथ से गोल आकार दिया जाता है, उसकी मोटाई ज्यादा रखी जाती है और उसे आग पर पकाया जाता है। उन्होंने महिलाओं से उनकी समस्याएं पूछी और कहा इन पर ध्यान जरूर दिया जाएगा। मंगलवार को चुनावी प्रचार के दौरान सीएम आदिवासी बसंती के घर पहुंचे थे। यहां खाने के बाद सीएम चलने को उठ खड़े हुए तो बसंती उनके पैरों पर झुक गई। शिवराज ने उन्हें उठाया और गले से लगा लिया। बसंती ने बताया कि पहला मौका है जब कोई सीएम गांव में आया हुआ है या उनके जीवन का यादगार क्षण है जब मुख्यमंत्री शिवराज उनके घर आए, खाना खाया और इतनी देर तक बैठकर उनसे बातचीत की। बसंती ने कहा कि चूल्हे से बनी रोटी का स्वाद अलग होता है, इसलिए उन्होंने भोजन गैस चूल्हे पर नहीं पकाया। बसंती के घर भोजन करने के बाद मुख्यमंत्री जनपद सदस्य छोटी कोल के घर पहुंचे। वहां उन्होंने चाय पी, लोगों का कुशल क्षेम पूछा। सीएम के स्वागत के लिए यहां सिर पर मंगल कलश लिए कन्या खड़ी हुई थी तो मुख्यमंत्री के गांव में आगमन पर स्थानीय लोग ढोल बजाकर खुशी में नाच रहे थे। तो छत्तीसगढ़ में सत्ताधारी कांग्रेस के विधायक विनोद चंद्राकर ने सरकारी दफ्तर में घुसकर गुंडागर्दी की। मामला राज्य के महासमुंद जिले का है। विधायक विनोद चंद्राकर पर आरोप है कि उन्होंने अपने समर्थकों के साथ आबकारी कार्यालय में घुसकर कर्मचारियों के साथ मारपीट की। मारपीट के दौरान एक कर्मचारी की आंख भी फूट गई। बड़ी बात यह कि इस मामले पर पुलिस ने अब तक कोई केस दर्ज ही नहीं किया। बताया जा रहा है कि आबकारी अधिकारी विधायक विनोद चंद्राकर के मनमुताबिक काम नहीं कर रहे थे, इसलिए उन्होंने अधिकारियों के साथ मारपीट की। मारपीट के दौरान जिस कर्मचारी की आंख फूटी वह लिपिक था। आपको बता चले, मारपीट के बाद इस घटना का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर अब वायरल हो रहा है, जिसमें विधायक विनोद चंद्राकर खुद मौजूद है। तो वही घायल हुए लीलाराम शाहू ने कहा है कि महासमुंद में विधायक विनोद चंद्राकर ने अपने साथी दीपक ठाकुर और अन्य लोगों के साथ आकर मुझसे मारपीट की और मेरा फोन छीन लिया था। मैं एक्साइज ऑफिस में ऑपरेटर के पद पर कार्य करता हूं।
तो एमपी में पुलिस कमिश्नर सिस्टम लागू करने पर फिर से ब्रेक लग चुका है। आपको बताते चलें, कमिश्नरी प्रणाली भोपाल मध्य प्रदेश में पुलिस कमिश्नर सिस्टम पर फिर से ब्रेक लग चुका है। कमिश्नर सिस्टम शुरू करने के लिए प्रदेश सरकार की तरफ से काम शुरू किया गया था, लेकिन फिलहाल प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने इससे इनकार कर दिया। उनके मुताबिक ऐसा कोई प्रस्ताव उन्हें नहीं मिला। एमपी में आपको बता चले पुलिस कमिश्नर सिस्टम लागू होने को लेकर लंबे समय से चर्चा चल रही थी, लेकिन इसे लेकर हाँ ना ही चल रहा है। इस बीच बीजेपी और कांग्रेस दोनों की ही सरकारें रही, लेकिन सिस्टम लागू करने को लेकर संशय बना रहा। फिलहाल गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा के बयान के बाद इस पर विराम लग चुका है। उन्होंने कहा है कि मेरी टेबल पर पुलिस कमिश्नर सिस्टम का प्रस्ताव नहीं आया है। इससे साफ है कि मध्य प्रदेश में पुलिस कमिश्नरी सिस्टम अभी के लिए लागू नहीं होगा। साथ ही कमिश्नर प्रणाली को आशा आसान भाषा में आपको समझाए तो फिलहाल पुलिस अधिकारी कोई भी फैसला लेने के लिए स्वतंत्र नहीं होते हैं। वे आकस्मिक परिस्थितियों में डीएम, मंडल कमिश्नर या शासन के लिए निर्देश पालन करते हैं। पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू होने पर जिलाधिकारी और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के अधिकार पुलिस अधिकारियों को मिल जाएंगे। तो भोपाल में जो लोग सोने या चांदी में निवेश करना चाहते हैं वह जल्द ही खरीद ले। सोने के दाम आसमान छूने वाले हैं। दिवाली आने तक सोना और भी ज्यादा महंगा हो जाएगा। बैंक बाजार डॉट कॉम के अनुसार आपको बता चले, मंगलवार को मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में 24 कैरेट सोने के दाम अड़तालीस हजार पाँच सौ चालीस रुपए प्रति 10 ग्राम के हिसाब से बिकेगा, जो कल की अपेक्षा दो सौ दस रुपए महंगा हो गया है। बताते चले कि कल सोने का दाम अड़तालीस हजार तीन सौ तीस रुपए प्रति 10 ग्राम था। 22 कैरेट गोल्ड के दाम में भी दो सौ रुपए का इजाफा दर्ज किया गया। भोपाल में 22 कैरेट सोने का दाम आज भी छियालीस हजार दो सौ तीस रुपए प्रति 10 ग्राम है, जबकि कल तक इसका दाम छियालीस हजार तीस रुपए था। भोपाल में चांदी के दाम आपको बता चले एक रात में कम हो गए हैं। चांदी के दाम में पूरे सौ रुपए का अंतर आया है। हालांकि शाम तक फिर दाम बढ़ सकते हैं। आज भी भोपाल में चांदी सत्तर हजार दो सौ के हिसाब से बिकेगी। भोपाल सराफा बाजार में आज 22 कैरेट गोल्ड पैंतालीस हजार चार सौ अस्सी रुपए के हिसाब से ही बिकेगा। कल की अपेक्षा 22 कैरेट सोना जरा भी महंगा नहीं हुआ। नवरात्र के समय आपको बता चले सोने के दाम में भारी बदलाव नहीं आया, लेकिन अब दिवाली तक सोने के दाम आसमान छू सकते हैं।